ओम जय श्री हरि विष्णु, जय माता रानी। दोस्तों, आपके अपने channel Kiran blogs and Gyan की बातें चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, तो आज मैं निर्जला एकादशी व्रत कथा प्रारंभ करने वाली हूँ। तो दोस्तों, आप लोग ध्यान से इस व्रत कथा को जरूर सुनिएगा। तो एक समय की बात है, एक जाट था, उनकी नई नई शादी हुई थी। शादी के बाद वह पहली बार अपनी पत्नी को लेने ससुराल जा रहा था। वह अच्छे से नए नए वस्त्र पहनकर तैयार होकर ससुराल के लिए रवाना होता है। रास्ते में उन उसने देखा एक तालाब में एक गाय पानी पीने उत, उतरती है। जेठ का महीना था। वो गाय अपनी प्यास तो बुझा लेती है, लेकिन तालाब से बाहर नहीं आ पाती है। जाट को वहाँ देख गाय उससे बोली, अरे मुसाफिर, मुझे इस दलदल से बाहर निकाल दे। जाट बोला, अरे नहीं नहीं गाय माता, मेरे कपड़े गंदे हो जाएंगे, मैं पहली बार अपनी पत्नी को लेने ससुराल जा रहा हूँ। गाय बोली, ए मूर्ख, आज निर्जला निर्जला एकादशी व्रत है, तुझे पुण्य फल मिलेगा, मैं तुम्हें वरदान दूंगी, तेरी सात पीढ़ियाँ तर जाएगी। लेकिन जाट नहीं माना। नाराज होकर गाय बोली, अगर तू मुझे नहीं निकालेगा तो मैं तुम्हें श्राप दे दूंगी, जा तू अब से आठ पहर बाद गधा बन जाएगा। वह जाट डर गया और अब गाय से माफ़ी मांगने लगा, लेकिन तब तक गाय तालाब में पूरी तरह डूब गई थी। यह देखकर जाट उदास हो गया और उस उदास मन से ही वह ससुराल पहुंचा। जवाई को देखकर ससुराल वाले में सभी बहुत खुश हुए, लेकिन जाते ही उसने रट पकड़ ली, पत्नी को विदा कर दो, हमें जाना है, हमें अभी जाना है। सभी ने मिन्नतें करी, जवाई जी एक दिन तो रुक जाओ, लेकिन वो नहीं माना। तब उसकी पत्नी बोली, सब इतना कह रहे हैं तो आप रुक क्यों नहीं जाते? तब जाट ने उसे श्राप की सारी बात बता दी। तब उसकी पत्नी तुरंत उसके साथ वापस घर की ओर चल दी। आठ पहर के बाद जाट गधा बन गया।
बन जाता है गधा जाट। उसकी पत्नी उसे घर में लेकर बैठी रही। इस तरह कई दिन बीत गए। तब घर में अन्न धन कुछ भी नहीं बचा तो सारा धन संपत्ति खत्म हो गया। वह अपनी पत्नी से बोला, तुम मुझे लेकर मजूरी मजदूरी करने चलो। तब वह दोनों नगर के राजा के यहाँ मजदूरी करने पहुँच पहुँचे। राजा के कुएँ की खुदाई का काम चल रहा था। उसकी पत्नी अपने सर पर मिट्टी रख कर मिट्टी फेंकने जाती। सभी मजदूर उसे देखकर बोले, अरे बहन, जब तेरे पास गधा है तो इस पर बोझ रखकर क्यों नहीं ढोती हो, बोझ क्यों उठाती हो? पर वह कुछ नहीं बोलती। दूर से राजा भी यह सब देख रहा था। एक दिन राजा ने उससे पूछा, तुम्हारे पास गधा है तो तुम क्यों बोझ उठाती हो? तब वह बोली, महाराज, यह गधा नहीं है, मेरे पति हैं, इन्हें गाय का श्राप लग गया है लगा है। उसने राजा को सारी बात बता दी। राजा ने पंडित को बुलाकर इसका हल पूछा। तब वह बोला, राजा जी, इसका हल इसका एक ही हल है। जिस व्यक्ति ने अपने जीवन काल में एक सौ एक निर्जला एकादशी व्रत किया हो और उसका फल वह इस गधे को दे दे तो यह मानव बन सकता है। राजा ने पूरी नगरी में ऐलान करवा दिया कि जिसने भी एक सौ एक निर्जला एकादशी व्रत किया है, अगर वह अपनी निर्जला व्रत का फल दे देता है तो राजा उसे अपना आधा राज दे देंगे। लेकिन पूरी नगरी में ऐसा कोई भी नहीं था जिसने एक सौ एक ग्यारस करी हो। किसी ने दस की किया था, किसी ने ग्यारह किया था, किसी ने इक्कीस ग्यारस करी की थी। तब एक बुढ़िया अम्मा आई और बोली, राजा जी, मैंने तो पूरी एक सौ एक निर्जला एकादशी व्रत किया है मैंने। तो राजा बोला, तुम अपनी ग्यारस इसे गधे को दे दो तो मैं तुम्हें मुंह मांगा वरदान दूंगा। बुढ़िया अम्मा बोली, महाराज मैं धन लेकर क्या करूंगी, मैं आज हूँ कल नहीं, मैं इसे ग्यारस एक सौ ग्यारह एक सौ एक ग्यारस दे दूंगी, लेकिन एक निर्जला एकादशी को मैं अपने पास रखूंगी। इस एक निर्जला एकादशी के फल से मुझे मोक्ष की प्राप्ति होगी, मुझे श्री हरि विष्णु की प्राप्ति होगी। ऐसा कहकर उस बुढ़िया ने अपनी एक सौ ग्यारह का फल, एक सौ सिर्फ एक फल, ग्यारह फल नहीं दी, पर एक सौ ग्यारह फल उस गधे को दे दिया और वह वापस इंसान बन गया, वह गधा वापस इंसान बन गया। लेकिन एक ग्यारस की कमी से, एक ग्यारस की कमी से उसका पूरा शरीर शरीर इंसान का हो गया, पर लेकिन पूँछ उसके शरीर से नहीं हटी। तो इसी तरह से कथा समाप्त हुआ दोस्तों, निर्जला एकादशी व्रत कथा। आपको ये कथा कैसी लगी हो, कैसी लगी, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। साथ में बेल आइकन घंटी को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत वो वीडियो मिल जाए। मिलती हूँ अगली वीडियो में। जय माता रानी जी दोस्तों।